नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, जय भारत। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में जानेंगे रॉलेट एक्ट क्या था या फिर रॉलेट एक्ट पर टिप्पणी लिखिए, ठीक है। इससे संबंधित प्रश्न मध्य प्रदेश की बोर्ड व लोकल परीक्षाओं में पूछा जाता है, विषय इतिहास के अंतर्गत कक्षा ग्यारहवीं और बारहवीं में। CBSE की बोर्ड व लोकल परीक्षाओं में भी पूछा जाता है दोस्तों, इसलिए आपको ये वीडियो ध्यानपूर्वक देखना चाहिए। तो हम देखते हैं रॉलेट एक्ट आखिर क्या था। रॉलेट एक्ट से तात्पर्य उस कानून से था जो ब्रिटिश सरकार ने मार्च 1919 में केंद्रीय विधान परिषद में पास किया था। समझे, यानी कि जो रॉलेट एक्ट था वह कानून था एक प्रकार का, जो ब्रिटिश सरकार ने मार्च 1919 में विधान परिषद में पास किया था। इस कानून को राष्ट्रवादियों का दमन करने के लिए पास किया गया था। बहुत ही चालाक थे कौन? अंग्रेज लोग। जो आप आज अंग्रेजों के बढ़ाई करते हैं ना, और अंग्रेजों की जो भाषा है उसको अपना रहे हो। देखो उन्होंने क्या क्या किया था। इस कानून को राष्ट्रवादियों का दमन करने के लिए पास किया गया था ताकि हम आसानी से राष्ट्रवादियों का दमन कर सकें, ठीक है ना, उनके आंदोलन को कुचल सकें। इस कानून के कुछ ऐसे प्रावधान थे जिसने राष्ट्रवादियों में व्यापक आक्रोश उत्पन्न कर दिया। यानी कि जब यह कानून पास हुआ तो इसमें कुछ ऐसे बिंदु थे, कुछ ऐसे प्रावधान थे जिसने राष्ट्रवादियों में आग लगा दी, ठीक है ना, और वो आक्रोशित हो गए। इस कानून के द्वारा सरकार को यह अधिकार प्राप्त हो गया, यानी कि सरकार कौन सी? ब्रिटिश सरकार, अंग्रेजों की सरकार को यह अधिकार प्राप्त हो गया कि वह किसी भी भारतीय को बिना मुकदमा चलाए तथा बिना दंड दिए जेल भेज सकती थी, ठीक है ना। यानी कि अंग्रेजों ने जो रॉलेट एक्ट पास किया था, ये कानून जो पास किया था, इसके तहत उसको ये अधिकार प्राप्त हो गया था किसी भी भारतीय को उठा सकती है। बस संदेह हुआ कि ये भैया ये व्यक्ति राष्ट्रवादी है, बस संदेह हुआ और उठा सकती है, ठीक है ना। नो अपील और नो दलील के तहत, ठीक है ना, भारतीय को बिना मुकदमा चलाए तथा बिना दंड दिए जेल भेज सकती थी। संबंधित व्यक्तियों को न्यायालय में पेश करने की भी आवश्यकता नहीं थी। जैसे आपने देखा होगा दोस्तों, अगर मान लो मैंने कोई अपराध किया तो मुझे सबसे पहले पुलिस पकड़ेगी और पुलिस मुझे कोर्ट के सामने पेश कर देगी और कोर्ट मुझे जो भी दंड देगा, है ना, कितने दिन में दंड, दंड देगा, तब तक मैं जेल में रहूंगा या कुछ भी रहूंगा। लेकिन यहाँ तो ऐसा कुछ भी नहीं था, ठीक है ना। डायरेक्ट क्या होता था, उस पर बिना कोर्ट लिए ले जाए गए और बिना दंड दिए जेल भेज देती थी। कौन? अंग्रेजी सरकार।
संबंधित व्यक्ति को न्यायालय में पेश करने की भी आवश्यकता नहीं थी। संक्षेप में कहें तो यह एक ऐसा कानून था जिसमें कोई दलील, कोई वकील या कोई अपील नहीं थी, ठीक है ना। ना तो अपराधी, यानी कि जिसने कोई अपराध ही नहीं किया, पहली बात तो जो क्रांतिकारी हैं, जो राष्ट्रवादी नेता हैं, इन्होंने काय का अपराध किया था? कोई अपराध नहीं। लेकिन इस कानून के आड़ में तो अंग्रेजों को बैठे बिठाए मजा आ गया। तो ये राष्ट्रवादी जो लोग थे, ना तो ये दलील रख सकते थे, ना ही ये कोई वकील कर सकते थे और ना ही कोई अपील कर सकते थे, ठीक है ना। राष्ट्रवादी नेताओं ने इसे काला कानून कहकर पुकारा था, जिसने नागरिकों की स्वाधीनता पर प्रहार किया था। यानी कि इसके कारण, यानी कि रॉलेट एक्ट के कारण, यानी कि इसके विरोध में आवाज बुलंद की राष्ट्रवादी नेताओं ने, और राष्ट्रवादी नेताओं ने इस कानून को नागरिकों की स्वाधीनता यानी स्वतंत्रता पर एक प्रकार का प्रहार माना था, ठीक है ना। यानी कि अंग्रेजों की इन्होंने भर्त्सना की थी, अंग्रेजों से इन्होंने लड़ाई लड़ी थी। किसके कारण? रॉलेट एक्ट के कारण। उम्मीद है आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा, समझ भी आया होगा। मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें व सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।